Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ayush यानी BMS, BHMS, BUMS, BSMS इन सभी कोर्सेज के लिए डबल ए ट्रिपल सी द्वारा शेड्यूल जारी कर दिया है और ये counseling 28 अगस्त 24 से स्टार्ट होने जा रही है। ये इस बार थोड़ी जल्दी हो रही है MCC की counseling को देखते हुए और इसमें एक स्लाइटली चेंज ये हुआ है कि पहले इसके चार राउंड हुआ करते थे और इमरजेंसी में पांचवा राउंड होता था, स्पेशल राउंड। अभी पहले से ही फाइव राउंड्स का शेड्यूल जारी कर दिया है, यानी कि इस बार स्पेशल राउंड की जगह यहाँ पर stray vacancy round वन और stray vacancy round टू होगा और एक स्ट्रे वैकेंसी Deemed University के लिए अलग से राउंड होगा। तो इस प्रकार से जो ऑल इंडिया के लिए हैं वो पाँच राउंड होंगे, डबल ए ट्रिपल सी द्वारा ये राउंड्स कंडक्ट करवाए जाएँगे। तो आइए इसका एक बार राउंड वाइज शेड्यूल हम देख लेते हैं। तो इसमें registration और पेमेंट होगा वो 28 अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा और second सितंबर 24 तक रहेगा ये। और इसमें जो चॉइस फिलिंग की डेट रहेगी वो 29 अगस्त से second सितंबर 24 तक दोपहर 12 बजे तक 11:55 तक रहेगी और चॉइस लॉक आप उसी दिन दो बजे से चार बजे तक कर सकते हैं second सितंबर को। अभी फिफ्थ सितंबर को रिजल्ट आ जाएगा और रिपोर्टिंग होगी वो होगी सिक्स से लेके इलेवन सितंबर 24 तक, यानी छह दिन के लिए ये रिपोर्टिंग होगी। इसके बाद second राउंड का शेड्यूल देखते हैं। तो second राउंड में registration और पेमेंट की डेट रहेगी वो 18 सितंबर से लेके 23 सितंबर 24 रहेगी और चॉइस फिलिंग की 19 सितंबर से 23 सितंबर तक रहेगी और रिजल्ट 26 सितंबर को आ जाएगा और रिपोर्टिंग 27 सितंबर से 3 अक्टूबर 24 तक रहेगी। अभी थर्ड राउंड का शेड्यूल एक बार देख लेते हैं। तो 9 अक्टूबर से 14 अक्टूबर तक थर्ड राउंड कंडक्ट होगा, इसमें registration होगा और पेमेंट होगा। चॉइस फिलिंग 10 अक्टूबर से लेके 14 अक्टूबर तक रहेगी और रिजल्ट 17 अक्टूबर 24 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग 18 से 22 अक्टूबर तक रहेगी थर्ड राउंड की। अब इसमें special stray vacancy round one होगा, वो government के लिए, government एडेड के लिए, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए और नेशनल इंस्टीट्यूट के लिए होगा, यानी कि इसमें डीम्ड शामिल नहीं होंगी थर्ड राउंड में। लेकिन डीम्ड में अगर इससे आगे stray vacancy round में कोई पार्टिसिपेट करना चाहता है तो इसी राउंड में उनको registration करना होगा, stray vacancy round वन में ही registration करना होगा। हालाँकि उनको seat allot stray vacancy round deemed university का होगा उसमें होगी, लेकिन registration और पेमेंट इसी राउंड में करना होगा। registration और पेमेंट की डेट है 28 अक्टूबर से 31 अक्टूबर 24। चॉइस फिलिंग की 29 से 31 अक्टूबर 24 है। रिजल्ट second नवंबर को आ जाएगा और रिपोर्टिंग थर्ड से 7 नवंबर 24 तक रहेगी third round, sorry stray vacancy round one की।
अब stray vacancy round टू का शेड्यूल देखते हैं तो इसमें कोई registration नहीं होंगे फ्रेश, कोई चॉइस फिल नहीं होगी इसमें। जो stray vacancy round वन में registration किया था और चॉइस फिल की थी, उसी के अकॉर्डिंग ये रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। यानी कि हम अगर इसको माने तो स्पेशल स्टे राउंड ही मान लेते हैं इसको, और इससे पहले वाले को stray vacancy round मान लेते हैं। तो ये जो seat अलॉटमेंट होगा वो ट्वेल्थ नवंबर 24 को रिज़ल्ट आ जाएगा। रिपोर्टिंग 13 से 18 नवंबर 24 को रहेगी और यहाँ पर 18 से 18 नवंबर तक admission होंगे इस साल के लिए इसमें government की कंडीशन में। अब जो स्पेशल स्टे होगा डीयू के लिए, Deemed University के लिए, तो इसमें तीसरे राउंड के बाद जो वैकेंट seat है वो Deemed University को भेज दी जाएँगी, लिस्ट भेज दी जाएगी कैंडिडेट को, और ये ट्वेल्थ नवंबर से कंडक्ट होगा ऑनलाइन stray vacancy round जो डबल ए ट्रिपल सी के पोर्टल पर होगा ये। हाँ, यहाँ वो बात दी है जो मैंने पहले बताया है कि जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं और तीसरे राउंड तक उन्होंने registration नहीं किया है और स्पेशल मतलब sorry stray vacancy round DU के में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो वो थर्ड राउंड में ही registration कर दें, sorry stray vacancy round one में ही registration कर दें वो। इसका शेड्यूल रहेगा रिपोर्टिंग ट्वेल्थ से लेके 19 नवंबर 24 तक और 20 नवंबर तक वेरिफिकेशन, यानी कि कौन से कैंडिडेट ने ज्वाइन कर लिया, कैंडिडेट का डाटा शेयर कर दिया जाएगा double double A triple C को। तो ये 20 नवंबर तक इस साल के लिए ayush का अभी डेट है, admission का डेट ये NCISM या NCS द्वारा डिक्लेयर किया जाएगा, वो हम आपको बता देंगे। लेकिन ये Schedule 20 नवंबर तक आ चुका है। तो ये ayush का Schedule है। जिन कैंडिडेट्स को जिन कैंडिडेट्स को ऑल इंडिया के 15 परसेंट all india quota में पार्टिसिपेट करना है तो वो इस समय के अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात, ऐसे कैंडिडेट जो दूसरे स्टेट के private आयुर्वेद कॉलेज में admission लेना चाहते हैं तो उनके लिए 15 परसेंट सीटें हर एक स्टेट में रिजर्व हैं ayush की कंडीशन में, यानी बीएमएस, bhms, bsms और बीयूएमएस के लिए, तो वो उस स्टेट की कंसर्न्ड जो counseling अथॉरिटी है वहाँ से counseling करवा के 15 परसेंट all india quota में private आयुर्वेद कॉलेज में या फिर होम्योपैथिक कॉलेज में, ayush कॉलेज में admission ले सकते हैं। तो वो अपने स्टेट, जिस स्टेट में admission लेना चाहते हैं उसकी वेबसाइट प्रॉपर विजिट करते रहें। तो ये जानकारी थी 15 percent all India quota AYUSH के admission के लिए और Schedule के लिए। बाकी इंफॉर्मेशन आपको समय-समय पर दे दी जाएगी। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।